नमस्कार। मेघालय नॉर्थ ईस्ट का एक छोटा सा राज्य है, बड़ा खूबसूरत राज्य है। बादल जो है सड़कों पर आ जाते हैं, लेकिन वहाँ भारतीय जनता पार्टी की सिर्फ दो सीटें हैं। गठबंधन की सरकार में थे एनपीपी, जो नेशनल पीपल्स पार्टी है, वहाँ की कोनराड संगमा की पार्टी है, मुख्यमंत्री थे वो। बीजेपी की साझा सरकार थी। हालाँकि 60 कुल सीटें हैं विधानसभा की, उसमें दो सीटों का कोई बड़ा महत्व नहीं होता। लेकिन महत्व किस लिए था, क्यों उन्होंने सरकार में शामिल कराया? इसलिए कि केंद्र में भारतीय जनता पार्टी की सरकार है और छोटे राज्यों को केंद्र सरकार की बड़े राज्यों की तुलना में ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। एक कारण तो ये है। दूसरा, भाजपा के नेताओं से, खासतौर से केंद्रीय नेताओं से कोनराड संगमा के अच्छे संबंध हैं, दूसरा कारण ये था। इस बार विधानसभा चुनाव की घोषणा से पहले ही कोनराड संगमा ने कह दिया कि वो अकेले चुनाव लड़ेंगे, अलायंस नहीं करेंगे। बीजेपी ने भी घोषणा की कि वो अकेले लड़ेगी और पूरी 60 सीटों पर चुनाव लड़ेगी। अब आप देखिए, पिछले 2018 के चुनाव में बीजेपी को दो सीटें और 9.6 परसेंट वोट मिले थे। ये ये कोई किसी किसी राज्य में पहली बार जब आप एंटर कर रहे हों तो वोट शेयर के लिहाज से बहुत ख़राब परफॉर्मेंस नहीं है, लेकिन सीटों के लिहाज से तो निश्चित रूप से कोई खास परफॉर्मेंस नहीं है। दूसरी पार्टी जो वहाँ की रीजनल पार्टी है, यूडीपी, यूनाइटेड डेमोक्रेटिक पार्टी, उसको बीजेपी से दो परसेंट वोट ज़्यादा और चार सीटें ज़्यादा, यानी छः सीटें मिली थी। बीजेपी उसको अपने कॉम्पिटिटर के रूप में देखती है कि उसको हराकर उसके आगे निकलेंगे हम, तब हम सत्ता के दावेदारी की बात कर सकेंगे। तो बीजेपी ने इन अट्ठारह, दो हज़ार अट्ठारह से 2023 जब चुनाव होने जा रहा है, अब चुनाव की अधिसूचना तो जारी हो चुकी है, तो क्या किया है? पिछले पाँच सालों ने, सालों में बीजेपी ने लगातार प्रयास किया है मिशनरीज तक, चर्चेस तक, वहाँ जो सोशल ग्रुप हैं, आदिवासी समाज के जो नेता हैं, उनके बीच अपनी पैठ बनाने की, उनके बीच में जो है उनकी माइनॉरिटी मोर्चा की जो उनकी सदस्य हैं एलिजाबेथ मार्टिन, उनको इसका जिम्मा दिया गया कि इन सामाजिक समूहों से संपर्क करें। तो संपर्क करके क्या करें? बीजेपी की सबसे बड़ी मुश्किल ये है कि आपको पता होगा कि मेघालय ईसाई बहुल राज्य है और बीजेपी की वहाँ छवि ये है कि ये हिंदी हिंदू पार्टी है, ये हिंदुओं के अलावा किसी किसी दूसरे मजहब और पंथ के लोगों को अपने साथ लेती नहीं है या उनकी विरोधी है।
बीजेपी को ये परसेप्शन बदलना था और इस परसेप्शन को बदलने में काफ़ी हद तक पिछले पाँच साल में बीजेपी कामयाब हुई है। अब वहाँ के जो आदिवासी समाज के हों या ईसाई समाज के के जो संगठन, सामाजिक संगठन हैं, उनमें बीजेपी के नेताओं को निमंत्रण मिलने लगा है, बुलावा जाने लगा है, उनसे संपर्क होने लगा है और और बीजेपी के बारे में ये जो धारणा थी वो बदल रही है। अब सवाल ये है कि क्यों बदल रही है, ऐसा क्या हुआ? दो सीटें लेकर बीजेपी ने ऐसा क्या कर दिया या 9.6 परसेंट वोट लेकर क्या किया? बीजेपी ने जो किया वो उसकी केंद्र सरकार ने किया। तो इसलिए जो बात कही जाती है कि पिछले आठ साल में नरेंद्र मोदी ने एक काम किया है कि विकास के सहारे भी या विकास के मुद्दे पर भी चुनाव जीता जा सकता है, ये साबित करके दिखा दिया है। और मेघालय में ये होता हुआ दिख रहा है। लोगों की जो राय बदली है, ऐसा नहीं कि बीजेपी के नेताओं के भाषण से, उनके आश्वासन से, उनकी बातों से राय बदली है, जो डेवलपमेंट हुआ है, विकास हुआ है पिछले आठ, साढ़े आठ सालों में। लोगों के बीच में ये चर्चा है कि पहले भी सरकारें थी, वो भी काम करती थी, लेकिन इस तरह का डेवलपमेंट तो पहले कभी दिखाई नहीं दिया। बीजेपी अगर ईसाई विरोधी होती तो ईसाई बहुल राज्य में डेवलपमेंट का इतना बड़ा काम क्यों कराती? उसको तो वोट भी ज़्यादा नहीं मिला, सीटें भी नहीं मिली, फिर भी लगातार पाँच साल से तो जो केंद्रीय योजनाओं को लेकर उसकी जो पहुँच है, उसके बारे में जो जो इमेज बनी है, उसको लोगों तक बताना कि देखिए हम आपके जीवन में कैसे परिवर्तन ला रहे हैं। यानी हम आपसे अगर दुश्मनी रखते, आपके विरोधी होते तो आपके लिए ये सब क्यों करते? इस बात ने, यानी डेवलपमेंट ने राजनीति को बदलने की शुरुआत की है। बीजेपी कितनी कामयाब होगी मुझे नहीं मालूम, लेकिन इसके लक्षण राजनीति में कुछ लक्षण दिखाई देने लगते हैं परिवर्तन के। परिवर्तन कितना बड़ा होगा वो नतीजा आने के बाद ही पता चलता है। तो परिवर्तन के लक्षण क्या है? एनपीपी जो सबसे बड़ी पार्टी है, सत्तारूढ़ दल है, उसके विधायक, चार विधायक जो है चुनाव के से पहले छोड़कर बीजेपी में आ गए। और सबसे बड़ा कैच जो है, सबसे बड़ी उपलब्धि बीजेपी की इस मामले में कहें तो वो है विधानसभा अध्यक्ष, जो निवर्तमान विधानसभा में अध्यक्ष थे और एनपीपी के ही जाहिर है थे, एनपीपी के वरिष्ठ नेता हैं। एनपीपी ने अपने अपने उम्मीदवारों की घोषणा की, उस सूची में उनका नाम था, लेकिन 28 जनवरी को वो मिले हिमंत बिस्वा शर्मा से और अगले दिन बीजेपी में शामिल हो गए।
ये मेघालय की राजनीति में बड़ा चौंकाने वाला, वैसे तो दल बदल कोई नई बात नहीं है, नॉर्थ ईस्ट के राज्यों में, छोटे राज्यों में जो है ये बड़ी सामान्य बात है, लेकिन वो सब चुनाव के बाद ज़्यादा होता है या फिर बदलाव होता है तो जब टिकट कट जाता है। तो टिकट कटने के बाद भी ऐसी पार्टी पर नज़र रहती है जो कुछ कर सके, जो जो आपको जिताने की स्थिति में आपको लगती हो। तो वहाँ पर कांग्रेस भी है, वहाँ पर तृणमूल कांग्रेस भी है, यूडीपी है क्षेत्रीय पार्टी। इन सबको छोड़कर बीजेपी में आने का मतलब है कि उनको लग रहा है कि बीजेपी के प्रति लोगों की राय बदली है, राय बदली है तो मुझे वोट मिल सकता है। जब उन्होंने बीजेपी में शामिल होने की घोषणा की, उसके बाद अपने अपने चुनाव क्षेत्र में गए तो वहाँ उनका जोरदार स्वागत हुआ। ये बदलाव का संकेत है। तो इसका असर केवल मेघालय तक नहीं रहेगा। मेघालय में बीजेपी को कितनी सीटें मिलती हैं ये बहुत बड़ी बात नहीं है, कितने परसेंट वोट मिलते हैं ये भी बहुत बड़ी बात नहीं है। बीजेपी को मान लीजिए साढ़े नौ पौने दस मिले थे, इस बार जो है बीस बाईस पच्चीस परसेंट वोट मिल जाए, दो सीटें मिले थी, हो सकता है दस सीटें बारह सीटें पंद्रह सीटें मिल जाएं। वो उससे सत्ता में नहीं आने जा रही है, उससे कोई बहुत बड़ा बदलाव जो है मेघालय की राजनीति में नहीं होने जा रहा है। लेकिन बीजेपी की नज़र है ईसाई बहुल जो दूसरे इलाके हैं दूसरे राज्यों में, उन पर, ख़ास तौर से केरल, गोवा, ये ऐसे राज्य हैं जहां बीजेपी की नज़र है। बीजेपी को लग रहा है कि अगर मेघालय में, नॉर्थ ईस्ट में जो ईसाई बहुल इलाके हैं उनमें उसके परसेप्शन के बारे में बदलाव आ, आता है तो इसका मैसेज वहाँ तक जाएगा और उसका फ़ायदा होगा। केरल में भी बीजेपी लगातार प्रयास कर रही है हिंदू ईसाई एकता बनाने की, ये एक्सिस बनाने की। तो मेघालय में अगर कामयाबी मिलेगी तो केरल में उससे मदद मिलेगी। गोवा में बीजेपी और मजबूत होगी। गोवा में भी जो है ईसाई आबादी काफ़ी है, तो इसलिए जो है वो ज़्यादातर वो तय करते हैं कि कौन हारेगा जीतेगा या यानी कौन किसकी सरकार बनेगी। इस बार बीजेपी का साथ दिया, ये उनको जोड़ने का काम जो है पूर्व रक्षा मंत्री मनोहर पर्रिकर ने शुरू किया था। लेकिन अब अब बात जो है मेघालय की कर रहे हैं तो नॉर्थ ईस्ट में मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, ये ये तीन ऐसे राज्य हैं जो ईसाई बहुल राज्य हैं। तो यहाँ पर अगर बीजेपी की पैठ बढ़ती है तो बीजेपी के लिए पूरे देश में ईसाई समाज में उसकी छवि बदलने का संकेत होगा, जिसका फ़ायदा लोकसभा चुनाव में भी मिलेगा। आने वाले समय में इन राज्यों में जहां ईसाई आबादी ठीक-ठाक है वहां भी फ़ायदा मिलेगा। तो देखें क्या होता है मेघालय में, क्या नतीजा आता है, तब तक इंतज़ार करते हैं। तो आज के अंक में इतना ही। नमस्कार।